दोस्तों, Gujarat के मोरबी में एक बेहद दुखद हादसे में सस्पेंशन ब्रिज के कोलैप्स होने से 140 लोगों की मौत हो गई है, जिसमें से ज़्यादातर बच्चे और महिलाएं थीं और ये डेथ टोल लगातार बढ़ता जा रहा है। 1879 में इनॉग्रेट हुए इस ब्रिज को रिसेंटली 26 ऑफ अक्टूबर यानी कोलैप्स के चार दिन पहले ही मरम्मत करके खोला गया था। दोस्तों, अगर इस ब्रिज की बात करें तो ये मोरबी टाउन में सिचुएटेड मच्छू रिवर पे बना हुआ है। मोरबी सी से 35 किलोमीटर तो वहीं राजकोट से 60 किलोमीटर दूर है और ये सुरेंद्रनगर, राजकोट और जामनगर डिस्ट्रिक्ट से सराउंडेड है। पुलिस ने इस मामले में अब तक नौ लोगों को गिरफ्तार किया है। रिनोवेशन करने वाली कंपनी ओरेवा ग्रुप के ऑफिशियल्स भी इसमें मौजूद हैं। इस बेहद दुखद हादसे के लिए देश के बड़े नेताओं समेत वर्ल्ड लीडर्स ने भी शोक व्यक्त किया है, जिसमें व्लादिमीर पुतिन, जो बाइडेन और इजरायली पीएम प्रमुख नाम है। दोस्तों, यहाँ सोचने वाली बात यह है कि इन्वेस्टिगेशंस तो चलती रहेंगी, लोग गिरफ्तार भी होंगे, पर जिन लोगों ने अपने परिवार को खोया है उसकी भरपाई शायद ही कोई शोक, शायद ही कोई मुआवजा कर पाए।